इम्रान बनार्ची पिछले दो वर्षों से नहीं आ रहे थे मगर इसके पहले दो बार आ चुके हैं इस बार कुछ नया हुआ होगा आये हैं जैसा पढ़ें उसकी आवाद तरणुम का बहुत धनी है बहुत अच्छा शायर है आवाद में खनक है अगर आपको लगे कि अच्छा सुना रहा है आप होँसले से तराज दे दीजिएगा होँसले से उसकी आवाद जाई कर दीजिएगा सिर्फ कहते हैं जहां दो वक्त की रोटी बड़ी मुश्किल से आती है वहां लोगों के होठों पर हसी मुश्किल से आती है पड़ासी ने मेरे जब से मकाउचा किया अपना मेरे आंगल में तब से रोश्णी मुश्किल से आती है जोर दार तालियों से आप इमरान बनार्थी को सुनिए अपनी जमना रहे अपनी गंगा रहे ना किसी शहर में कोई दंगा रहे सरभले ये कटे इस वतन के लिए पर ये लहराता अपना तिरंगा रहे अब बाद बाद दालियों आपर जोरदार हो जाएं भाई इमरान बनार्थी आपके बीच को आगया चार में साथ पेसे खिबनत कर रहा हूं सुनीगा आगया आवाज थोड़ा बढ़ा दीजिए आपास से पहना है बढ़ी आवाज देश पे कुर्बान होना चाहिए सब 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 का ये अर्मान होना चाहिए सब का ये अर्मान होना चाहिए और हिंदू मुसलिम से किसा जो भी है दिल में घिंदूस तान होना चाहिए का बात है शांदार पढ़ा शांदार शांदार बहुत अच्छा इमरान चाहिए बहुत अच्छा देश पे कुर्बान होना चाहिए दिल में ये अर्मान होना चाहिए हिंदू मुसलिम से किसा जो भी है दिल में गिंदूस तान होना चाहिए दिल में गिंदूस तान होना चाहिए अश्यर बतो ले खास बता हो यहां सुनिएगा अंबर भाई बता हो जो दीजिए आप द्वाएं द्वाएं अजमतो तौकीर ले सकते नहीं अजमतो तौकीर ले सकते नहीं अर मेरी मेरी यह जागीर ले सकते नहीं अर इस जनम क्या साथ जनमों बाद भी मुझसे तुम कश्मीर ले सकते नहीं अर मुझसे तुम कश्मीर ले सकते नहीं अजमतो तौकीर ले सकते नहीं अर मेरी यह जागीर ले सकते नहीं महफिले एक ता सजी होगी हर तरफ अमनो शानती होगी हिंदू मुसलिम गले मिलेंगे जब बस उसी दिन मुझे खुशी होगी कि मुझरिमों को फकत बचाना है बेकसूरों को जेल जाना है बेकसूरों को जेल जाना है जो है सच उसको जू तिलिक देंगे गोद मिडिया का ये समाना है जाना है खोदा ही जाने ये चाहत कहां से मिलती है कि खोदा ही जाने ये चाहत कहां से मिलती है दोवाएं खैर ही जिनकी जबा से मिलती है दोवाएं खैर ही जिनकी जबा से मिलती है सुकून मिलता है राहत भी मा से मिलती है अरे मुझे पता है जन्नत कहां से मिलती है कि जन्नत कहां से मिलती है सुकून मिलता है चाहत कहां से मिलती है और दोवा दोवाएं खैर में दोवाएं खैर ही जिनकी जबा से मिलती है सुकून मिलता है राहत कहां से मिलती है सुकून मिलता है राहत कहां से मिलती है अरे मुझे पता है के जन्नत कहां से मिलती है कि मुझे पता है कि जन्नत कहां से मिलती है मुझे पता है कि जन्नत कहां से मिलती है मुझे पता है कि जन्नत कहां से मिलती है एक गजल का दूशे पता सुनीगा वागत है अब हराज से सुनाता हूँ सुने ज़रो भाई इम्रान भाई एक मिनट के लिए बच्चे ध्यान दें अगर आपके बगर कोई आपसे सीनियर खड़े हैं तो उनको बैठने दें कुरसियां उनके लिए दें बच्चे इस बात का ध्यान दें दिलिप जी पीछे कुछ लोग खड़े हैं संभ़ हो तो कुरसियां उप्लब्त करा दें अब नहीं नसल की जिन्दगानी लिखो खोक लाजसम बूड़ी जवानी लिखो अब नहीं नसल की जुद गाहनी लिखो कि भाई पर भाई की महरबाहनी लिखो भाई पर भाई की महरबाहनी लिखो यानि सस्ता लहू महंगा पानी लिखो यानि सस्ता लहू महंगा पानी लिखो बार एक शेर बतो रहे खास इस ड्राम को आई विड्याले के तर्च में एक शेर में पता हूँ सुनेगा कि इस हवेली कि मिटी को पहचान कर इस हवेली की जिन्दगानी लिखो खोकला जिसम बुड़ी जवानी लिखो अब नई नसल की जिन्दगानी और एक शेर बतो रहे खास इस ड्राम के लिए कि इस इमारत इस हवेली की मिटी को पहचान कर इस हवेली की मिटी को पहचान कर ये इमारत है कितनी पुरानी ज़े ये इमारत है कितनी पुरानी लिखो एक शेर बतो रहे खास याकरी श्रेर पढ़ा हूं यहाँ अगर मिडिया और ये शेर मिटी बतो रहे खास नोड करीएगा सुनियेगी कि हाथ कट भी जाए है तो कुछ गम नहीं कि हाथ कट भी जाए तो कुछ गम नहीं जभी लिखो तो सची कहानी लिखो जब लिको तु तु सची कहानी लिखो जब लिको तु सची कहानी लिखो इल्मों किर्दार की दॉलत नहीं मिलने वाली इल्मों किर्दार की दॉलत नहीं मिलने वाली अब बुजर्गों की सहबत नहीं मिलने अब जमाने से भला हम को क्या लेना देना अब जमाने से हमको है बला क्या लेना देना अब जमाने से है हमको भला क्या लेना देना अब तेरे घम से गी पुरसत नहीं मिलने वाली अब तेरे घम से गी पुरसत नहीं मिलने वाली और दिल लगाना तो जरा सोच समझ कर ऐदो और ये जुदा होंगे तो राहत नहीं मिलने वाली